अबेल बनाई एकोन को तो अबल के बनाई ताकि मेरी कोई भी रेसिपी आप से मिसना हो, इट्स टोटली प्रेट्ट्ट्वल चिकन लिम नें बनाई चेकन चिकन बिव्यानी कहीं चाहरा की बनाने कूछी बैतषाय से यहां बदो पर ऑच्छी से मेंट नियुक्त आप नियुक्ट है जोंग लम कारेख दियाका ताकि जब हम इसे इसे अच्छेस अच्छ चलाजाए रिया रियादी के लिए हमें चाहिए पास्टो ग्राम र्वास ब्सक्राइस युज़ कही हुए हुए हम 15 मिले बिग पर पर दो पर प्रोंड भीराइस हम इसे चलाजाए हो दोगारों, जब औ 3 बड़ी प्यास फ्यूवी अब जब बिव्यानी कोर्मा बनाते है तो इसमें फ्यूवी प्यास बहुत ही साथा जब भी होती है बिव्यानी साथ ले ले 14 Χांट की अई, साथ फ्यास फ्यूत डिये ले लिया है सदी स्मूआ हञे घ्यानी की आधा थी स्पूर्टी की बाले में गुद्वाय ही ऀतिएव फ स्क्रामर ले स्क्रेट बिश्पान। आप तीखा अपने हिसाब से कमजादा कर सकते हैं खड़े मसालों में हमें चाहिए तेजपत्ता, जावेती ले लेंगे एक बड़ी लाइची, दो हवी लाइची, दालचीनी, तीन से चाव लॉंग, तीन से चाव काली मिर्च यह हमने खड़े मसाले देख लिए है अब कार्णिष के लिए और बिब्यानी में डालने के लिए इसका टेस्ट बढाने के लिए हमने पुदीन घणअ पत्ती ले लेंगे और हवा धनिया लेंगे यह आप आपके टेस्ट के साब से कम जादा कर सकते हैं जब जब देसी घी चाहिए हमें देशी घी टेस्ट बढ़ने के लिए आप सिर्फ चाहे तो कुकिंग ऑल में भी पना सकते हैं यह इसे घी में भी यहां पर यहां पर कुकिंग ऑल दोनों यूज करने माली हो इसके अलावा हमें कुकिंग ओई चाहिए तो यह तेखिए यहाँ पर हमने अपने सावी के सावी इनकी विडियोंस देख लिए है अब हम जल्दी से चलते हैं बिव्यानी बनाने के लिए यहाँ पर दो स्टेप होते हैं एक तो चिकन को मैंने करके पकाना और दूसरा होता है वाइस कैसे बॉइल करना है यह तो मैंने आपको पहले ही पता दिया अगर चाहे तो मैंने चानल पर वाइस कैसे बॉइल किया जाए उसे देख सकते हैं तो चिकन को मैंने करने के लिए यहाँ पर मैं इसमें डाल दूँगी अधवक अबलसून की पेस्ट साथी डालेंगे दही डाल देंगे इसमें दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लम्स न रहे अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो पाउडर मसाले और हवे मिर्च हमें यहाँ पर डाल देंगी है जो सॉल्ट एट कर देंगे नमक मिर्च आपकी इसमेटा कर सकते हैं साथी अब हम इसमें डालेंगे कुबी स्वी प्यास अब धूट अब ऑन्निन डाल देंगे इसको हातों से थोड़ा साथ से मेसल कर दालें फुदिना पत्थी जालगे using अगर चाहे तो पुदीनफक्ति, हराधनिया और हरी मुचकी पेस्ट पना कर भी इसमें डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे हराधनिया देखिए अब हमें सावी के सावी हमारी जो इंकूरियास दाल दिये है जिसमें आफ। सबस्तिया रिए चाहर ने लिए इसब देंगे अनक्रsण चाहें लिए की वाती बूर्च़ प्रिम sorry जोब देंडें से 1-4 घंटा हो चुका है चिकन हमेरा बहुत यह से बनाना हो चुका है अब चलते है इससे बनाने की तरह बिश्चाडाने के लिए यहां पे मैंने एक पैंचा दिया हैं चाहते तो तलुट से भी में दुटाए गर्म हो चुका है अब भाई की सावी की ख़ड़े मसाले चला देंगे चला देगे इसे तो अच्छामा तैना हुए पुमने टेना है ताकि तो पलेवर तो प्लेवर बाई अच्छामा मगनेटे चिकन डाल देना है तो यह देखिए यहां पर मैंने सारा के सारा मैगनेटर चिकन इसमें टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे मिक्स करने के बाद हम इसे ढख कर घीमी आज पर 10-15 मिन तक के पपने के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए मैने से बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे एक लिड से ढख देंगे और ग्यास की प्लेम लो रखेंगे लो प्लेम पर हमें इसे ढख कर घीमी आज पर 15 मिन तक के पका लेना है ताकि हमारी जो चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले जो है उस ग्यास की प्लेम बंकर देंगे और दूसरा पैन लेवो लेड़ाए तो इसुमारी ने डाल देखिए यहांपर मैं इस पेड दूसरे वैसन में शिफ्ट कर लिया है और इसमें वैस्ट जब च्कन चीकन एच्छी से पक्चुका टाल यहां पर मैं इस समय उपर दाल नही हू जुकि जब हम इसे सर्फ करते हैं तो जो पीसेस है वो दिखने में बहुत जादा अच्छे दिखते हैं, तो यहाँ पे ने फूर कलब ले लिया है जिसको कि मैं इच्छे से पानी डार के mix कर लिया है, मैं इसे यहाँ पर इस तरह से डाल दूगी तो यह फूर अपट कलब डाल दिया है, मैंने तो यह देखे है यहाँ पे फुर कलफ डाल दिया है थूदवी सी फ्याय्ड ओनियन डाल देंगे, पेला देंगे इस इच्छे से। उदीना पती दाल देंगे, उदीना पति नावचंत से राइस को हमें पुदीना पत्ति पर्ष sage , घाहे तो तो निदेए वला की परीच चाए में अब हम से पुदीना पत्ति तो पुदीना पती हानिया के और अब चाहे to f RAM फूर ड्याल सकते है है तो फिर अपनी लीजाता है भो दाल सकते है देशी घी के पाँ तो किल्कडा लाम यहां लाल का लेदंगे देशी ज़ीं में तंग दीचिए गया ताया से पूसे अलेगे अब धक पास जाड़े तले का बरतन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते हैं और फिर यह बरतन रख सकते हैं तो डोटल हमें असे 10 मिट तक के पका लेना है उसके पास जो बिव्यानि है वह बनकर बिलकुल तहीं तो यह देखिए 10 मिट हो चुके हैं पान काड़ न चाब ता देंगे अब देख सकते हैं कि हमारी गर्मा-गर्म बिव्यानी बनकर बिलकुल तहीं हैं ते लिए प्लेंग आप देख सकते हैं कि उसके वज़े से चिकन की पीसेस को जो है बहुती अच्छा सा कलर आ गया है तो हमारी बहुती डिलिशियस बहुती सिंपल और क्विक वेसिपी तयार है आप इसे एक बार सब्सक्राइब कीज़ेगा और मुझे जबर पता हुआ कि आपकी वेसिपी कैसी